हेलो बच्चों लोग, कैसे हैं आप सब? आप सभी का स्वागत करता हूं इस अमेजिंग प्लेटफॉर्म NCERT Wallah पर, जहां पर SANKALP Batch के अंदर मैं अखिल रॉय आप लोगों का मैथमेटिक्स मेंटोर लेकर आया हूं एक नया चैप्टर का शुरुआत, जिसके अंदर हम लोग करेंगे differential equations. And differential equations का सबसे बेसिक लेवल का कॉन्सेप्ट होता है order and degree, जो आज की क्लास में हम लोग बात करेंगे। बहुत ही बेसिक लेवल के क्वेश्चंस होते हैं, बहुत ही बेसिक लेवल की अंडरस्टैंडिंग होती है, तो आपको ये जानना है और इनमें जो की पॉइंट्स हैं वो ध्यान रखिएगा। बहुत ज्यादा लंबा लेक्चर नहीं है क्योंकि बहुत छोटा सा ही तो कॉन्सेप्ट है यार, ऑर्डर और डिग्री। भाई बात समझ में आ गई? तो हर एक बॉल को बाउंड्री के पार भेजना है और कुछ नहीं करना है। मैं बुरे से बुरे, गंदे से गंदे, सड़े से सड़े सवाल लेकर आया हूं जिसके ऊपर हम लोग डिस्कशन करेंगे और हमारा सारा कॉन्सेप्ट एकदम शाइनिंग स्टार की तरह चमक उठेगा। सो, चलिए इसी के साथ शुरू करते हैं आज का session, order and degree of differential equation, है ना? बढ़िया, ये तो शायरी बन गई। आ हा हा। तो आज हम लोग क्या क्या पढ़ने वाले हैं? आज हम बात करेंगे सबसे पहले कि डिफरेंशियल इक्वेशन होता क्या है। जब तक जानेंगे ही नहीं डिफरेंशियल इक्वेशन होता क्या है तब तक हम लोग क्या ही बात करेंगे, है ना? तो पहले हम लोग देखेंगे कि डिफरेंशियल इक्वेशन होता क्या है, उसके बाद हम लोग बात करेंगे कि डिफरेंशियल इक्वेशन का ऑर्डर क्या होता है, और then आखिरी में हम लोग बात करेंगे कि डिफरेंशियल इक्वेशन की डिग्री क्या होती है। सर बस ये तीन छोटी चीजें हैं, इन तीन छोटी चीजों को जितनी जल्दी खत्म करेंगे उतनी जल्दी ही आप वीडियो को खत्म करके आप खेलने जा सकते हैं, आप नूडल्स खाने जा सकते हैं, कुछ भी करने जा सकते हैं। भाई तुम करो यार, मेरे को बुला लेना बस, ठीक है। तो इसी के साथ हम लोग शुरुआत करते हैं। सबसे पहले डिफरेंशियल इक्वेशन की डेफिनेशन क्या होती है, डिफरेंशियल डिफरेंशियल इक्वेशन होता क्या है वो हम लोग जानने की कोशिश करते हैं। तो डिफरेंशियल इक्वेशन ये कहता है कि सर एक ऐसा ऐसा मैथमेटिकल एक्सप्रेशन जिसमें हम लोग वेरिएबल्स तो होते ही हैं, जैसे जिसमें अगर मान लीजिए मैं कोई इक्वेशन लिखता हूं तो उसमें डिपेंडेंट और इंडिपेंडेंट वेरिएबल आप समझते हैं ना कि वाई एक्सिस का जो वाई होता है <coughs> जो एक्स होता है, तो वाई और एक्स के बेसिस पे तो इक्वेशन रहता ही है, लेकिन यहां पर एक नया मेंबर एंटर करता है। <coughs> वो नया मेंबर कौन है? वो नया मेंबर है डेरिवेटिव्स। डेरिवेटिव्स यानी डिफरेंशियल कॉफिशिएंट्स। डिफरेंशियल कॉफिशिएंट्स कौन होते हैं? फॉर एग्जाम्पल बच्चा, मैं आप लोगों को अगर ऐसे करके लिख के दूं कि y बराबर हमारे पास कोई फंक्शन है fx है, तो इसका डेरिवेटिव कौन हो जाएगा? फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव हो जाएगा dy by D x हो जाएगा, सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव हो जाएगा d two y by d x square हो जाएगा, similarly third order derivative d three y by d x cube हो जाएगा। तो ऐसे करके हमारे पास अलग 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 हमारे पास डेरिवेटिव्स मौजूद होते हैं। All these are called differential coefficients. हम लोग इस तरीके से लिख सकते हैं, this is f dash x not f x.
ओके सर, बात समझ में आ गई। These are the differential coefficients यानी डेरिवेटिव्स हम लोग बोल सकते हैं। तो यहाँ क्या देखने को मिलता है कि हमारे पास कुछ ऐसे मैथमेटिकल एक्सप्रेशंस या फिर इक्वेशंस हम लोग बोलना चाहें जिनके अंदर हमारे पास डिपेंडेंट वेरिएबल, इंडिपेंडेंट वेरिएबल यानी y और x तो होंगे ही। अब y और x की जगह पर कोई और दूसरे वेरिएबल्स भी हो सकते हैं, जैसे t, u, v ऐसे भी हो सकते हैं। लेकिन <laughs> हम लोग जनरली बात करते हैं x और y की कि एक डिपेंडेंट और एक इंडिपेंडेंट वेरिएबल तो होगा ही, लेकिन एक और नया मेंबर हमारे पास एंटर करेगा उन इक्वेशंस के अंदर, दैट आर डिफरेंशियल कोएफिशिएंट्स, जैसे कि first order derivative, second order derivative, third order derivative या फिर nth ऑर्डर डेरिवेटिव कोई भी प्रेजेंट हो सकता है। तो एग्जाम्पल के तौर पे देखिए, जैसे देखिए बच्चा, अगर यहां पर two x square plus two x cube plus y, sorry plus है ही नहीं यार, two x cube y square दिया हुआ है, तो अगर मैं यहां पर इक्वल्स टू ये dy by D x ना देकर इक्वल्स टू वन दे देता तो बेटा ये एक नॉर्मल एल्जेब्रिक इक्वेशन होती। क्या होती? नॉर्मल एल्जेब्राइक इक्वेशन होती। लेकिन जैसे ही हम लोगों ने यहां पर क्या किया, हमने एक डिफरेंशिएशन यानी डेरिवेटिव <coughs> को यहां पर इन्वॉल्व किया, इंक्लूड किया, तो अब ये जो इक्वेशन है इसमें डिफरेंशियल कोएफिशिएंट है dy by dx. Now this will be named as differential equation, क्योंकि इसके अंदर एक डिफरेंशियल हमें मौजूद मिल रहा है। एक और छोटी सी बात मैं आप लोगों को बताऊंगा, लेकिन पहले आप एग्जांपल्स को अच्छे से समझ जाइए, देन उसके बाद डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट स्टेज में आप देखिए यहाँ पर हमारे पास यहाँ पर डबल डेरिवेटिव का डिफरेंशियल कोएफिशिएंट है, यहाँ पर सिंगल डेरिवेटिव का डिफरेंशियल कोएफिशिएंट है, तो ये भी हमारे पास क्या हो जाएगा, एक डिफरेंशियल इक्वेशन हो जाएगा, बिकॉज दो डिफरेंशियल कोएफिशिएंट का इक्वेशन हमें दिया गया है। So this is the differential equation. Okay जी, यहाँ देखेंगे यहाँ पर हमारे पास डबल डेरिवेटिव है, यहाँ पर एक सिंगल डेरिवेटिव है और यहाँ पर कोई सा भी मतलब डेरिवेटिव नहीं है, तो ये भी एक डिफरेंशियल इक्वेशन कहलाएगा बिकॉज इसके अंदर हमारे पास डेरिवेटिव्स मौजूद हैं। यहाँ देखिए y बराबर x dy by d x और अंडर रूट में one plus d two y by d x square है, तो this is also a differential equation. <coughs> ठीक है, ओके। सो डिफरेंशियल इक्वेशन समझ में आ गया। तो what is the major difference की सर हम लोग डिफरेंशियल इक्वेशन और इक्वेशन के बीच में ऐसा क्या मेजर डिफरेंस को यहां पर रखते हैं, मैं आपको एक बहुत ही छोटी सी डिफरेंस से आपको समझा दूंगा। ये चीज हम लोग आगे आने वाले चैप्टर्स में ज्यादा, आ, ज्यादा अच्छे से इंप्लाई कर पाएंगे जब हम लोग सॉल्व कर रहे होंगे डिफरेंशियल इक्वेशंस को। तो मैं एक बहुत ही सिंपल सा एक्सप्लेनेशन आप लोगों को देता हूं। या ध्यान से देखिएगा दोस्त, सपोज कीजिए, सपोज कीजिए मैं आपसे कहता हूं कि हमारे पास एक इक्वेशन है x square plus three x, three x plus two, ऐसी कोई इक्वेशन है that is equals to zero. तो ये है हमारे पास एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन है ना, क्या है सर? क्वाड्रेटिक इक्वेशन, जिसकी डिग्री क्या है? टू है। तो इसके सॉल्यूशन कितने होंगे? दो होंगे, डेफिनेट सी बात है, दो सॉल्यूशन होंगे। <coughs> ठीक है, आप कहेंगे सर इसके जो सॉल्यूशंस होने चाहिए वो कितने होने चाहिए?
हम लोग इसके सॉल्यूशन दो लिख सकते हैं ना। पहला सॉल्यूशन होगा x बराबर हमारे पास माइनस के वन होगा, दूसरा सॉल्यूशन x बराबर हमारे पास माइनस के टू होगा। तो there are two different solutions for this quadratic equation. तो ये एक्चुअली में कैसा है बेटा, ये एक अलजेब्राइक इक्वेशन है। तो अलजेब्राइक इक्वेशन के अंदर हमें क्या मिलता है, जो उस इक्वेशन के सॉल्यूशंस होते हैं वो सॉल्यूशंस एक्चुअली में क्या होते हैं, नंबर्स होते हैं। तो हम लोग यहां पर पॉइंट आउट कर लेते हैं ये चीज, क्या चीज, कि solution of algebraic equations are set of numbers. ठीक है जी, ये बात तो सर समझ में आती है, ये तो हम अच्छे से जानते हैं। <coughs> मान लीजिए कि हम लोग एक इक्वेशन लिखते हैं that is d two y by d x square, ठीक है, प्लस हमारे पास three d y by d x है, प्लस हमारे पास टू वाई बराबर जीरो है। ऐसी मैंने एक डिफरेंशियल इक्वेशन लिख दिया। क्या ये डिफरेंशियल इक्वेशन है? हाँ सर, ये डिफरेंशियल इक्वेशन है। अभी ये सॉल्व कैसे हुआ, ये तो आपके बेटा आउट ऑफ द सब्जेक्ट है, मतलब अभी Class 12th में हमें सेकंड डिग्री differential equations को सॉल्व नहीं करना होता है, लेकिन मैं सिर्फ एक बेसिक आइडिया दे रहा हूं कि ये चल रहा है, मतलब ऐसा कुछ आगे अगर फ्यूचर में पढ़ने को मिला तो भाई पढ़ने को आएगा, डरना नहीं है, घबराना नहीं है, है, है <coughs> ठीक है, है। तो हम कह रहे हैं कि सर ये डिफरेंशियल इक्वेशन है तो इसके सॉल्यूशन क्या नंबर होंगे? नंबर होंगे? नहीं, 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 नहीं। इसके जो सॉल्यूशन होगा, इसका एक सॉल्यूशन होगा बेटा y बराबर हमारे पास e की पावर माइनस के x होगा, और एक सॉल्यूशन y बराबर e की पावर माइनस के टू एक्स होगा। तो ये दो सॉल्यूशंस होंगे। यानी मेरा यहां पर सेंस क्या कह रहा है सर, सेंस ये कह रहा है कि डिफरेंशियल इक्वेशन के जो सॉल्यूशंस होते हैं, तो यहां पर नोट डाउन कर लेते हैं sir, solutions of differential equation are set of functions, set of functions. ये बेटा मेजर डिफरेंस है कि सर एल्जेब्राइक इक्वेशन में जो सॉल्यूशंस निकलते हैं वो हमारे पास नंबर्स होते हैं, जबकि डिफरेंशियल इक्वेशन के जो सॉल्यूशन होते हैं वो हमारे पास सेट ऑफ फंक्शंस होते हैं, नंबर्स नहीं होते हैं, फंक्शंस होते हैं। तो सर ये आप वेरीफाई कर सकते हैं क्या बेटा, देख लो खुद से। अगर मैं इस वाले सॉल्यूशन को यहां पर लेकर चलता हूं, दैट इज y बराबर e की पावर माइनस एक्स है ना, हमने कहा सर अगर y बराबर e की पावर माइनस एक्स है तो y डैश हमारे पास कितना हो जाएगा, माइनस ई की पावर माइनस एक्स हो जाएगा। जी सर।
Y double dash कितना हो जाएगा sir? Minus minus plus e की पावर माइनस एक्स हो जाएगा। अब अगर आप इन तीन वैल्यूज को यहां पर सब्सटीट्यूट करते हो तो आप कहोगे हाँ सर ये डिफरेंशियल इक्वेशन को सेटिस्फाई कर रहा होगा। करोगे? इधर देखो y double dash की वैल्यू रखो e की power minus x, y dash की वैल्यू रखो माइनस ई की पावर माइनस एक्स, यानी माइनस थ्री ई की पावर माइनस एक्स हो जाएगा। और e की पावर माइनस एक्स यहां रखो टू वाई के साथ, वो तो y की जगह पे e की पावर माइनस एक्स रखोगे <coughs> तो हमारे पास क्या आ जाएगा? हमारे पास आ जाएगा जीरो, सब कैंसिल होके जीरो आ जाएगा। सर क्या ये चीज दूसरे वाले सॉल्यूशन के साथ काम करेगी? आप चेक करो बेटा, y की वैल्यू e की पावर माइनस टू एक्स है तो y dash की वैल्यू क्या हो जाएगी सर? माइनस के टू ई की पावर माइनस टू एक्स हो जाएगा। वहीं पर y double dash की वैल्यू क्या हो जाएगी? Minus minus plus four e की पावर माइनस टू एक्स हो जाएगा। आप इन तीन वैल्यूज को बच्चे यहां पर प्लेस करो, आपको अगेन जीरो मिलेगा। तो ये हमें प्रूफ दे रहा है कि सर ये जो फंक्शन है e की पावर माइनस एक्स और e की पावर माइनस टू एक्स, ये दोनों फंक्शंस हमारे इस डिफरेंशियल इक्वेशन के क्या है? सॉल्यूशंस हैं। तो ये एक मेजर डिफरेंस हमें समझ में <coughs> आता है कि सर एल्जेब्राइक इक्वेशन और डिफरेंशियल इक्वेशन में एक मेजर डिफरेंस हमें समझ में आ गया है, है ना। अब बात आती है कि सर ये सेकंड डिग्री आपने बोला कि ये सेकंड डिग्री वाला क्या चक्कर है और ये ऑर्डर क्या है, ये हमें थोड़ा सा समझना है, क्योंकि इस बेसिस पे जैसे मैं आपको एक कहानी के तौर पे समझाता हूं, आप कहानी के साथ चलेंगे तो आपको ज्यादा बेहतर समझ में आएगा और आप कहेंगे ओहो ऐसे चल रहा है क्या गेम। बिल्कुल बेटा, सबसे पहले हम लोगों ने कहां से शुरुआत करी होगी? हम लोगों ने बेटा पॉलिनोमियल पढ़ा था, है ना जी सर, हम लोगों ने क्लास नाइन्थ में पॉलिनोमियल पढ़ा था। बेटा पॉलिनोमियल पढ़ने के बाद हम लोग गए कि सर पॉलिनोमियल से हम लोगों ने तीन डिग्रीज को समझा, है ना। कौन कौन सी डिग्रीज को समझा सर? पॉलिनोमियल में हम लोगों ने डिग्री वन को समझा। <coughs> डिग्री वन को हम लोगों ने क्या नाम दिया सर? हम लोगों ने लीनियर का नाम दिया। वहां से हम लोगों ने क्या पढ़ा बेटा? लीनियर इक्वेशंस पढ़ा। अच्छा सर, हाँ पढ़ा था, लीनियर इक्वेशंस पढ़े। फिर हम लोगों ने डिग्री टू के अंदर गए बेटा, डिग्री टू के अंदर गए तो हम लोगों को क्या मिला बेटा? क्वाड्रेटिक मिला। क्वाड्रेटिक से हम लोगों ने क्या पढ़ा बेटा? क्वाड्रेटिक इक्वेशंस पढ़े हम लोगों ने। हाँ सर बिल्कुल सही कह रहे हैं सर, है ना, क्वाड्रेटिक इक्वेशंस हम लोगों ने पढ़े। फिर बेटा डिग्री थ्री में गए, हालांकि डिग्री थ्री के ऊपर हम लोगों ने काफी ज्यादा काम नहीं किया है क्योंकि यहां तक की मैथमेटिक्स हमारी आज भी डेवलप नहीं हुई है। क्यूबिक पॉलिनोमियल्स को सिंप्लीफाई करना या फिर क्यूबिक इक्वेशंस को सॉल्व करना आज भी हमारे लिए एक टेढ़ी खीर है। आज भी यकीन मानोगे, हम इतने लेवल की मैथमेटिक्स, स्पेस साइंस तक हम लोग जानते हैं, हम लोग एटम के अंदर घुस चुके हैं, सब कुछ कर चुके हैं, लेकिन आज भी <coughs> क्यूबिक पॉलिनोमियल सॉल्व करना हमारे लिए एक बहुत बड़ा काम हो जाता है। This is the truth of the facts. ठीक है, कोई बात नहीं।
उम्मीद पे जिंदा कायम है, ठीक है, सभी, सभी के सभी उम्मीद करेंगे, और क्या पता आप में से ही कोई इतना बड़ा साइंटिस्ट या इतना बड़ा मैथमेटिक्स बन जाए कि वो क्यूबिक पॉलिनोमियल का कुछ सोल्यूशन निकाल दे। तो उम्मीद करते रहो बेटा, उम्मीद पे ही दुनिया चलती है। और इसी के साथ डिग्री बराबर थ्री जो है वहां से हम लोगों ने क्या खोला सर, क्यूबिक इक्वेशंस खोला, ठीक है जी। तो बेटा अब हम लोग क्या करते हैं, हम लोग ये कहते हैं कि सर हमारा जो डिफरेंशियल इक्वेशन है वो दो भागों में डिवाइड होता है। यहां से तो सिर्फ डिग्री बेसिस पे हम लोगों ने डिवाइड किया, differential equations को हम लोग दो भागों में डिवाइड करते हैं बेटा। कैसे कैसे, सपोज कीजिए मैं यहां पर लिख देता हूं डिफरेंशियल इक्वेशन की बात हो रही है, मैंने शॉर्ट में लिख दिया डी आई डबल एफ। अब आप लोग समझ जाइएगा, मैं बार बार इसे कैपिटल में नहीं लिखूंगा पूरा पूरा। डिफरेंशियल इक्वेशन को सबसे पहले तो हम लोग दो भागों में बांटते हैं कि सर उसका ऑर्डर क्या है, ऑर्डर अभी हम लोग देखेंगे, ठीक है, ऑर्डर देखेंगे। फिर हम लोग देखते हैं कि सर उसकी डिग्री क्या है। भाई डिग्री, सर ये डिग्री वैसी ही होती है क्या जैसे पॉलिनोमियल्स में होती है? हाँ बेटा वैसी ही सी कुछ होती है, है ना। मैं उसके बारे में बताऊंगा आप लोगों को कि क्या होती है degree of a differential equation. अब मान लीजिए ऑर्डर हमारे पास क्या क्या आ सकता है बेटा, ऑर्डर वन हो सकता है, टू हो सकता है, थ्री हो सकता है, ये डिफरेंट डिफरेंट ऑर्डर्स हो सकते हैं। डिग्री भी वन हो सकती है, टू हो सकती है, थ्री हो सकती है। अब हम लोग क्या करते हैं, इन्हीं के डिफरेंट डिफरेंट कॉम्बिनेशन बनाकर सवाल बनाते हैं। ओहो कैसे सर, कैसे? <laughs> मान लीजिए <coughs> भाई ये खांसी है क्या है, जा ही नहीं रही, ठीक है जी। हमने कहा सर ऑर्डर वन और डिग्री वन का एक क्वेश्चन बना लेते हैं। अच्छा ऐसा कर सकते हैं कि सर ऑर्डर वन और डिग्री टू का सवाल बना ले, ऐसा हो सकता है ऑर्डर वन डिग्री थ्री का सवाल बना ले, ऐसा हो सकता है ऑर्डर टू डिग्री वन का सवाल बना ले, ऑर्डर टू डिग्री टू का सवाल बना ले, ऑर्डर टू डिग्री थ्री का सवाल बना ले, या order three degree one, order two, order three degree two, order three degree three का सवाल बना ले। तो there are different varieties of question. जैसे कि हम लोगों ने क्या किया था सर, हम लोगों ने ये कहा कि हम लोगों ने डिग्री के बेसिस पे पूरी पूरी एक मैथमेटिक्स का सेक्शन बनाना शुरू कर दिया था। क्या कर दिया था, मैथमेटिक्स का सेक्शन बनाना शुरू कर दिया था कि क्वाड्रेटिक अलग पढ़ा, लीनियर अलग पढ़ा, क्यूबिक अलग पढ़ा। जब हम लोग पॉलिनोमियल्स पे थे, सिर्फ डिग्री के बेसिस पे हम लोगों ने सेक्शन ही बना दिए कि भाई लीनियर इक्वेशंस ऐसे सॉल्व करते हैं, क्वाड्रेटिक इक्वेशंस ऐसे सॉल्व करते हैं, क्यूबिक इक्वेशंस ऐसे सॉल्व करते हैं। तो जब हम differential equations में आए तो हमारे पास दो अलग-अलग फैक्टर आ रहे थे कि सर ऑर्डर भी काम करता है, डिग्री भी काम करता है, और इस बेसिस पे हम लोग डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज के सवाल बनाते हैं कि इतने ऑर्डर की इतनी डिग्री की सवाल हो, इस ऑर्डर की इस डिग्री के सवाल हो तो कैसे सॉल्व करेंगे। तो आपके Class 12th के अंदर, मैं फिर से बोल रहा हूं गाइस, आपके Class 12th के अंदर जो सीमित है वो सीमित कितना है सर, वो सीमित है सिर्फ और सिर्फ यहां तक। कितना, कहां तक सर, ऑर्डर वन डिग्री वन बस इतना ही सीमित है बच्चे। ऑर्डर वन और डिग्री वन इससे बाहर नहीं जाना है। इससे बाहर अगर आप जाना चाहते हैं तो इससे हायर क्लास की मैथमेटिक्स आप लोगों को पढ़नी पड़ती है। तब आप लोग second order, second degree, second order, first degree ऐसे करके डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज के क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं। लेकिन Class 12 के अंदर हमारा यहीं तक सीमित है, first order first degree. Sir अभी तक हमें यह समझ में नहीं आया कि ऑर्डर क्या है, डिग्री क्या है, तब तो हम लोग पहचान पाएंगे कि डिफरेंशियल इक्वेशन की कैटेगरीज बना रहे हैं और उसके हिसाब से सॉल्व करेंगे। बताते हैं, रुको जरा, अभी सब बताते हैं। तो सबसे पहले हम लोग चलते हैं बेटा ऑर्डर की तरफ। ऑर्डर की अगर हम लोग बात करेंगे तो ऑर्डर क्या कहता है सर? ऑर्डर ये कहता है, <coughs> ये वो ऑर्डर नहीं है बेटा कि ये वेटर मेरा ऑर्डर ले लो, ये ऑर्डर वो नहीं है, दूसरा ऑर्डर है बेटा। ये ऑर्डर क्या कह रहा है? ये कह रहा है कि सर किसी भी डिफरेंशियल इक्वेशन, बेटा डी के मतलब डिफरेंशियल इक्वेशन, डी का मतलब डिफरेंशियल इक्वेशन, ठीक है, बार बार लंबा लंबा नहीं लिखेंगे। तो ये कह रहा है कि सर हमारा जो ऑर्डर होता है ना of a differential equation is the order, ये क्या होता है? Is the order of the किसका sir? Highest order derivative appearing in the equation, highest order derivative appearing, यानी सर किसी भी डिफरेंशियल इक्वेशन के अंदर जो हाईएस्ट ऑर्डर है डेरिवेटिव हमें मिलेगा। <coughs> बच्चे बोलेंगे ले लो सर बाद में पढ़ाना, पहले खांस लो, <coughs> है ना, क्या करें यार, देखो पढ़ाना जरूरी होता है, खांसी वांसी तो आती रहेगी, जाती भी रहेगी, है पढ़ाना जरूरी है, तुम लोगों का पढ़ना जरूरी है भाया। अब खांसी का इलाज हम कर लेंगे, हैं। चलो ध्यान से सुनो। ऑर्डर जो है वो ये बोल रहा है कि किसी भी डिफरेंशियल इक्वेशन का जो ऑर्डर होगा that is the highest order derivative present या फिर appearing in the differential equation. अब ये हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव क्या होता है सर? बच्चे आप लोग जानते हो ना कि dy by dx को हम लोग फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव बोलते हैं। हाँ सर, ये पढ़ा था कि नहीं पढ़ाया था? पढ़ाया था सर, लेकिन याद नहीं, आप दोबारा बता दो। फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव क्या होता है सर? ये होता है dy by dx होता है। हाँ सर। सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव हम लोग कैसे बोलते थे बेटा? सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव हो जाता है बेटा d two y by d x square and so on. बेटा थर्ड ऑर्डर डेरिवेटिव जो होगा वो d three y by d x cube हो जाएगा, fourth order derivative, nth order derivative. इसी तरीके से जब आप नीचे की तरफ चलते रहोगे तो आपके पास आएगा बेटा एनथ ऑर्डर डेरिवेटिव, है ना। एनथ ऑर्डर डेरिवेटिव क्या हो जाता है दोस्त? That is d n y divided by d x की पावर एन। ये हो जाता है एनथ ऑर्डर डेरिवेटिव, इसी तरीके से सीक्वेंस में चलते हुए, है ना। ठीक है सर। तो ये कह रहा है कि किसी भी डिफरेंशियल इक्वेशन को जब हम लोग सॉल्व कर रहे होंगे तो उसमें हम लोग देखेंगे कि उस डिफरेंशियल इक्वेशन में हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव कौन सा प्रेजेंट है।
हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव कौन सा प्रेजेंट है? तो आप देखिए इस डिफरेंशियल इक्वेशन की तरफ ध्यान दीजिए, तब आप कहेंगे सर इस डिफरेंशियल इक्वेशन में हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव जो है वो ये है, क्योंकि ये तो फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव है, ये सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव है। तो ऐसे में हम लोग क्या बोलेंगे सर, इसका ऑर्डर कितना हो जाएगा, इसका ऑर्डर हो जाएगा टू, यानी ये एक सेकंड ऑर्डर डिफरेंशियल इक्वेशन है। ठीक है सर, इसकी डिग्री, अरे रुको जरा, फिर से बोलूं क्या, रुको पहले ऑर्डर तो देख लो यार, फिर डिग्री की बात करेंगे, है ना। <coughs> तो ये क्या है सर, ये एक सेकंड ऑर्डर डिफरेंशियल इक्वेशन है। जी सर, इसके अंदर जब आप देखोगे, यहां देखोगे इस डिफरेंशियल इक्वेशन के अंदर जब आप नोट करोगे तो आप बोलोगे कि सर ये देखो ये वाला जो है हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव है, ये तो फर्स्ट ऑर्डर है, ये थर्ड ऑर्डर डेरिवेटिव है, तो थर्ड ऑर्डर डेरिवेटिव है तो यहां ऑर्डर कितना हो जाएगा बेटा, ऑर्डर हो जाएगा हमारे पास थ्री। तो ये तो सिंपल था सर, एकदम हलवा, एकदम हलवा, है ना। तो किसी भी डिफरेंशियल इक्वेशन में जो भी हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव आप लोगों के पास प्रेजेंट है, that becomes the order of the differential equation. बस इतना सा खेल है, ऑर्डर समझ में आ गया, डन डन डन। चलते हैं अगले कॉन्सेप्ट पे, दैट इज डिफरेंशियल इक्वेशन की डिग्री क्या हो गया सर, डिफरेंशियल इक्वेशन की डिग्री क्या होती है। तो डिग्री की डेफिनेशन देखो क्या बोल रहा है भाई, ये बोल रहा है कि sir the degree of the differential equation is the degree of the highest order, degree of the highest order derivative. Sir इसका मतलब यहां पर हमें क्या करना है, हमें यह देखना है कि हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव की डिग्री कितनी है। नहीं आया? फिर से सुनो, एग्जांपल से समझाता हूं, यही बात ध्यान रखना बेटा, the degree of the highest order derivative, जो भी हाईएस्ट ऑर्डर है उसकी डिग्री देखनी है, उसकी डिग्री कितनी है, ठीक है, और वो कैसी होनी चाहिए इसमें, ये सबसे बात इंपॉर्टेंट बेटा याद रखना प्लीज प्लीज प्लीज, क्योंकि ये चीज अगर आपने स्किप करी तो आपका नुकसान बहुत बड़ा होने वाला है। क्या होना चाहिए, coefficient are made, are made free from radicals and fractions. बेटा ये चीज स्किप नहीं करना है <coughs> कि उसमें कोई भी रेडिकल या फिर फ्रैक्शन नहीं होना चाहिए, यानी आपको जो भी, जो भी आपको, आ, उसमें करना है डिग्री, हमेशा याद रखिएगा बेटा, डिग्री जो है वो हमेशा कैसा होगा सर, डिग्री जो होगा वो हमेशा एक नेचुरल नंबर ही होना चाहिए। कैसा? नेचुरल नंबर, ना ही जीरो होना चाहिए। जीरो वैसे हम लोग होता भी नहीं, वो डिफरेंशियल इक्वेशन रहेगा ही नहीं, ऑब्वियसली बात है, वो नॉर्मल इक्वेशन में बदल जाएगा। सो डिग्री जो रहेगा वो हमेशा एक नेचुरल नंबर होना चाहिए, ना ही फ्रैक्शन हो सकता है, ना ही नेगेटिव हो सकता है, ना ही रूट में हो सकता है, ना ही कुछ भी, कुछ अलग नहीं हो सकता, सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ एक नेचुरल नंबर में ही हम लोग डिग्री को बोल सकते हैं। आप इसे और स्पेसिफिक बोलना चाहें तो आप इसे डब्ल्यू भी बोल सकते हैं कि sir whole number is also a possibility, यानी अगर मैं किसी इक्वेशन की डिग्री पूछूं तो डिफरेंशियल इक्वेशन के केस में उसका डिग्री जीरो हो सकता है, ठीक है, दिस इज अ पॉसिबिलिटी। तो ये छोटी सी चीज हम लोग नोट डाउन कर लेंगे और इसके ऊपर जो चीज और समझनी है उसके ऊपर हम लोग थोड़ा सा बात करने की कोशिश करते हैं। चलिए जैसे कि आप इस वाली इक्वेशन पर फोकस करें बेटा, इस वाली इक्वेशन पर फोकस करें, आप कहेंगे सर ये वाली डिफरेंशियल इक्वेशन को देखिए, इसमें यहाँ पावर टू है, लेकिन सर इसका आचार थोड़ी ना डालूँगा मैं, ये हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव है नहीं सर, हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव तो ये है, इसमें सर हमारी पावर कितनी है, इसमें पावर हमारी वन है, कितनी है पावर हमारी वन है। सो हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव की जो पावर होगी या उसकी जो डिग्री होगी, that is the degree of the differential equation. तो इस कंडीशन में आप कहेंगे सर डिग्री कितनी है इसकी, डिग्री हमारे पास हो गई वन। सर इसका ऑर्डर कितना है बेटा, ऑर्डर हो जाएगा हमारे पास कितना, थ्री। यानी कि सर इस तरह के डिफरेंशियल इक्वेशन को सॉल्व करने के लिए हमारी एक अलग मेथड होंगे, अलग ही ब्रांच होगा, क्योंकि ये एक ऑर्डर थ्री और डिग्री वन वाली डिफरेंशियल इक्वेशन है। अच्छा <coughs> इधर देखिए, इस वाले, इस वाले एग्जांपल में देखिए, इस वाले एग्जांपल में जब आप देखेंगे तो सर ये तो मेरा फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव है, ये मेरा थर्ड ऑर्डर डेरिवेटिव है, सर इसकी पावर कितनी है, इसकी पावर है टू, है ना। तो हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव जो है वो हमारे पास कितना है बेटा, थर्ड ऑर्डर डेरिवेटिव है और उसकी पावर कितनी है, टू। यानी कि मैं यहाँ से कहूँगा कि सर इसकी डिग्री कितनी हो जाती है, इसकी डिग्री हो जाती है हमारे पास, अ, दो, और ऑर्डर कितना हो जाता है बेटा, ऑर्डर हो जाता है थ्री। यानी सर ये अलग टाइप की डिफरेंशियल इक्वेशन है क्योंकि इसमें ऑर्डर हमारा थ्री है और डिग्री जो है वो टू है, तो इसके लिए अलग मेथड से सॉल्व करने होते हैं। लेकिन बेटा डरो मत, आपको ये सब नहीं पढ़ना है। जैसा मैंने बताया आपको डिग्री वन और ऑर्डर वन वाले ही डिफरेंशियल इक्वेशन सॉल्व करने हैं। यानी आपको कैसे डिफरेंशियल इक्वेशंस पूछे जाएँगे बेटा, एग्जाम्पल ले लो जो आपके syllabus में आते हैं, है ना, आपके syllabus में आते हैं, वो ये हो जाएगा बेटा। सपोज यहाँ पर कोई फंक्शन एफ एक्स दिया गया है, एफ एक्स वाई का फंक्शन दिया गया है, एफ एक्स कॉमा वाई का फंक्शन दिया गया है, इसके साथ बेटा आपको d y by d x दे देता है और इक्वल टू बेटा आप लोगों को कोई भी कांस्टेंट या कुछ भी दे सकता है, कुछ भी दे सकता है, है ना। हम लोग ऐसे लिख सकते हैं या फिर इसे ज्यादा बेहतर लिखूं तो d y by d x जो होगा वो हमारे पास कोई फंक्शन एफ एक्स और वाई का दो वेरिएबल फंक्शन होगा। तो ये देखेंगे सर इस फंक्शन को जब हम लोगों ने गौर से देखा तो हमें समझ में आया कि सर इसमें हाईएस्ट ऑर्डर कितना है, फर्स्ट ऑर्डर है, तो ये समझ में आ गया सर इसका ऑर्डर कितना है, ऑर्डर सर हमारे पास वन है और डिग्री क्या है बच्चे, डिग्री हमारे पास वन है, है ना, डिग्री वन हो जाता है। So this is called first order first degree differential equation जो कि आपके syllabus में है। इनको सॉल्व करना होगा। जब हमें सॉल्यूशन करने की बात आएगी तो first order first degree questions ही आपसे पूछे जाएँगे, इससे बाहर के नहीं पूछे जाएँगे। लेकिन जब हमें differential equations बनाने होंगे तब हमें अलाउड है कि हम हायर ऑर्डर या हायर डिग्री के differential equations बना सकते हैं। लेकिन जब सॉल्यूशन की बात आती है तो इतने में ही सीमित रहना है आपके syllabus के अकॉर्डिंग, अगर मैं बात करूँ syllabus के हिसाब से, है ना।
ठीक है सर, Degree समझ में आ गई। सर ये आखिरी वाली लाइन नहीं समझ में आ रही है, और रेडिकल और फ्रैक्शन वाला कॉन्सेप्ट क्या है, ये रेडिकल फ्रैक्शन वाला कॉन्सेप्ट क्या है? तो इसमें बेटा एक एग्जाम्पल के थ्रू समझिए। सपोज कीजिए मैं आप लोगों को एक <coughs> कुछ ऐसा देता हूं, यहां पर मैंने दे दिया आपको d y by d x plus y दे दिया, और इसकी पावर मैंने आप लोगों को दे दी बेटा टू अपॉन में थ्री दे दिया, बराबर बेटा मैंने यहां पर दे दिया d two y by d x square plus two x y दे दिया, और मैंने यहां पर कह दिया सर इसकी पावर फोर अपॉन में फाइव है। तो आप देखोगे कि सर इस वक्त मेरे जो डिग्रीज आ रही है, जो Differential Equations की जो होल में भी पावर हो तो उसकी मैक्सिमम पावर तो वही ड्रॉप होगी, है ना। तो अब ये जो मैक्सिमम पावर है सर वो क्या है, फ्रैक्शंस हैं, यानी कि ये कह रहा है कि रेडिकल्स या फिर कुछ ऐसा नहीं होना चाहिए, फ्रैक्शन नहीं होना चाहिए, सिर्फ नेचुरल नंबर ही अलाउड है या होल नंबर ही अलाउड है। तो हम क्या करेंगे बेटा, मैं कहता हूं कि सर इसमें फिफ्थ रूट का यूज हो रहा है तो मैं इसे दोनों साइड से पावर फाइव कर दूंगा। ठीक है सर, दोनों साइड से पावर फाइव कर देंगे। दोनों साइड से पावर जब फाइव कर देंगे तो ये डिफरेंशियल इक्वेशन क्या बन जाएगा सर, ये डिफरेंशियल इक्वेशन बन जाएगा d y by d x plus y की होल पावर बन जाएगा टेन अपॉन में थ्री बन जाएगा, इज इक्वल्स टू यहां पर d two y by d x square plus two x y की होल पावर कितना बन जाएगा बेटा, चार बन जाएगा। लेकिन सर हमें फ्रैक्शनल पावर तो यहां भी दिख रही है, ये भी गड़बड़ करेगा सर, ये भी गड़बड़ करेगा। तो हम यहां पर अब क्या करेंगे, हम ये कहेंगे सर इसकी पावर को फ्रैक्शनल पावर से हटाकर तीन पावर में दोनों तरफ क्यूबिकल पावर अगर कर दूंगा तो ऐसे में अब हमारे पास ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा d y by d x plus y की होल पावर बेटा टेन बन जाएगा, जबकि ये क्या बन जाएगा d two y by d x square plus two x y की होल पावर कितना बन जाएगा बेटा, ट्वेल्व बन जाएगा। Now you will say that कि सर इसे बाइनोमियल थ्योरम से खोलूंगा तो d two y by d x square का होल पावर सबसे मैक्सिमम क्या आएगा, बारह आएगा। ए का पावर बारह ही तो चढ़ाओगे, बाइनोमियल थ्योरम लगाए थे नहीं लगाए थे, ठीक है सर। तो इतना कॉमन सेंस हम लोग इसे खोलने में ना लगाकर हम लोग बोलेंगे कि सर इसमें ऑर्डर क्या है, सर हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव तो हमारे पास सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव है, और Degree की बात करें तो सर उसकी मैक्सिमम पावर जो आ रही है वो बारह आ रही है। तो ये एक ऐसा सवाल है जिसमें ऑर्डर टू और Degree बारह है। ये एक ऐसा डिफरेंशियल इक्वेशन है। ये ऐसा क्वेश्चन आपको कतई नहीं आएगा, लेकिन ये सिर्फ समझने के लिए था कि अगर हमारे पास फ्रैक्शनल पावर्स हैं तो सबसे पहले पूरी डिफरेंशियल इक्वेशन में जहां जहां फ्रैक्शनल पावर या फिर कुछ भी ऐसा मिल रहा हो जो कि होल नंबर जैसा नहीं दिखता हो तो आप उसे सिंप्लीफाई करेंगे पहले, और सिंप्लीफाई करने के बाद आप उसमें क्या बताएंगे, Degree बताएंगे। अब एक और कॉन्सेप्ट आता है जहां पर हम लोग कहते हैं कि सर Degree जो है वो एक जगह पे नॉट डिफाइंड होती है। कहां पर, कहां पर, कहां पर सर बताओ प्लीज, प्लीज बताओ। हम कहते हैं sir special case, स्पेशल केस, ये स्पेशल केस क्या होता है? ये स्पेशल केस होता है degree not defined, degree not defined. क्या ये सर ऑर्डर के साथ भी होता है? नहीं बच्चे, ऑर्डर के साथ नहीं होता है। डिग्री नॉट डिफाइंड सिर्फ एक स्पेशल केस में लगता है, जहां पर, जहां पर डिफरेंशियल इक्वेशन जो होता है बेटा वो एक पॉलिनोमियल स्ट्रक्चर नहीं बनाता है। पॉलिनोमियल स्ट्रक्चर बेटा, पॉलिनोमियल आप लोग जानते हो ना, पॉलिनोमियल की बात अगर मैं एक बार के लिए लिख देता हूं, रिकॉल हो जाएगा आप लोगों को। पॉलिनोमियल स्ट्रक्चर ये कहता है कि सर px अगर एक पॉलिनोमियल है तो हम लोग इसे a n यानी एक कोफिशिएंट ऑफ x की power n plus a n minus one यानी x की पावर n minus one का coefficient plus a n minus two x की पावर n minus two का coefficient plus dot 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 ऐसे करके बेटा ए टू एक्स की power two, a one x की power one plus a zero x की पावर जीरो हो जाता है। यानी यहां पर हमें जो ध्यान देना है वो ये कि सर n जो होना चाहिए वो हमेशा एक होल नंबर होना चाहिए। कैसा होना चाहिए? होल नंबर होना चाहिए। सपोज कीजिए मैं आपसे कहता हूं कि सर मैं यहां पर x को किससे रिप्लेस कर देता हूं, मैं dy by D x से रिप्लेस कर देता हूं। मैं x के स्क्वायर को किससे रिप्लेस कर देता हूं, मैं d two y by d x square से रिप्लेस कर देता हूं। इसी तरीके से x के क्यूब को बच्चे मैं d three y by d x cube से रिप्लेस कर देता हूं। एंड इसी तरीके से बेटा अगर मैं dot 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 चलाऊं तो यहां पर हमारे पास जो y की पावर x की पावर n होगा वो हमारे पास nth derivative से रिप्लेसमेंट हो जाएगा, है ना, nth derivative से रिप्लेसमेंट हो जाएगा। ठीक है सर, बात समझ में आती है हम लोगों को, यहां तक मुद्दा क्लियर हो रहा है। सो, इस सिचुएशन में अगर आप ऐसे बात करते हैं तो आप ये कहेंगे कि सर अब जो मेरा डिफरेंशियल इक्वेशन होगा यानी डीई, कौन बेटा, डीई की बात कर रहे हैं, तो ये डीई जो होगा वो कैसा बन जाएगा दोस्त, यहाँ पे हमारे पास जो डिफरेंशियल इक्वेशन बनेगा वो बन जाएगा ए एन। सपोज कीजिए कोई ए एन है, यहां पर आ जाएगा हमारा nth order derivative, ठीक है सर, प्लस फिर हमारे पास ए एन माइनस वन इसका कॉफिशिएंट यानी n minus one order derivative आ जाएगा, ऐसे करके आ जाएगा। और इसी तरीके से चलते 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 सर मेरे पास सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव रहेगा a two multiply second order derivative, ठीक है sir, plus a one first order derivative और ए जीरो बेटा जीरो ऑर्डर डेरिवेटिव यानी कि y हो जाएगा। ये हो गया हमारे पास एक डिफरेंशियल इक्वेशन। अगर मैं इसे इक्वल टू समथिंग या फिर जीरो रख देता हूं, now this is a differential equation, तो ये एक पॉलिनोमियल स्ट्रक्चर बना रहा है। अब ये कहता है कि अगर सर कोई डिफरेंशियल इक्वेशन पॉलिनोमियल स्ट्रक्चर नहीं बनाता है तो उसकी डिग्री नॉट डिफाइंड होगी। तो उसकी डिग्री कितनी होगी बेटा, नॉट डिफाइंड होगी अगर कोई डिफरेंशियल इक्वेशन पॉलिनोमियल स्ट्रक्चर नहीं बनाता है। सर एग्जाम्पल से बताइए ना प्लीज। बेटा एग्जाम्पल से देखना, अगर मैं इस चीज को ऐसे बोलने की कोशिश करूं, चलिए समझिएगा, कैसे, इसे देखिए, हम लोग एक एग्जांपल लेते हैं और फिर बात करते हैं। हाँ <coughs> हम कहते हैं sir let's take an example, और वो एग्जांपल ऐसे लेते हैं। पहला एग्जांपल हमने कहा sir d y by d x, या फिर हम लोग शुरुआत करते हैं d two y by d x square, ठीक है, प्लस यहां पर क्या आ जाएगा sine x d y by d x आ जाएगा, ऐसे करके कुछ आ जाएगा, और ये प्लस बेटा वाई बराबर जीरो ऐसा करके कुछ आ गया। तब आप कहेंगे सर वही पुराना रिप्लेसमेंट, कौन सा रिप्लेसमेंट सर, ये वाला, ये देख पा रहे हो ना, ये ये वाला जो रिप्लेसमेंट आप लोग देख पा रहे हो, मैं इसी रिप्लेसमेंट की बात कर रहा हूं। इसी रिप्लेसमेंट को अपने दिमाग में रखिए कि सर डबल डेरिवेटिव को अगर मैं एक्स स्क्वायर से रिप्लेस करूंगा, डबल डेरिवेटिव को मैं किससे रिप्लेस करूंगा बच्चे, एक पॉलिनोमियल स्ट्रक्चर के हिसाब से अगर चलूं तो मैं कहूंगा कि सर ये एक्स स्क्वायर हो जाएगा प्लस ये बेटा साइन क्या हो जाएगा एक्स हो जाएगा प्लस वाई बराबर जीरो, या फिर इसे कुछ ऐसे ही रहने दो। तो आप कहोगे सर अब ये ना पॉलिनोमियल के स्ट्रक्चर में नहीं आ रहा क्योंकि बीच में कौन आ गया है, साइन एक्स आ गया है। साइन थोड़ी ना आता पॉलिनोमियल में सर, बिल्कुल ना आवे, हमें मालूम है पॉलिनोमियल में सिर्फ वेरिएबल्स आते हैं, सेम वेरिएबल रिपीट करता है एक्चुअली में, तो ये पॉलिनोमियल स्ट्रक्चर नहीं बन पा रहा है। तो एक और एग्जांपल देख लेते हैं दोस्त, ये पॉलिनोमियल स्ट्रक्चर नहीं बन रहा है, है ना। नेक्स्ट एग्जांपल देखिए, हम कहते हैं कि सर मान लीजिए हम लोगों ने d three y by d x cube से शुरुआत करी, मैंने यहाँ पर कहा कि सर यहाँ पर लॉगरिदम हमारे पास डबल डेरिवेटिव आ जाता है इस तरीके से, और इस तरीके से मैं लिख सकता हूं कि सर ये e की पावर में d y by d x आ जाता है, ऐसा करके कुछ आ जाता है, और प्लस वाई बराबर जीरो आ जाता है। तो आप इसे जब उसी रिप्लेसमेंट के साथ सिर्फ ऑब्जर्व करोगे, देखो लिखना नहीं होता बेटा, सिर्फ ऑब्जर्व करवा रहा हूं कि ये क्या बन जाएगा सर, एक्स क्यूब से रिप्लेस हो जाएगा, ये क्या बन जाएगा सर, लॉग एक्स स्क्वायर से रिप्लेस हो जाएगा, ये सर ई की पावर एक्स से रिप्लेस हो जाएगा और प्लस वाई बराबर जीरो ऐसा करके कुछ दिखाई देगा। तो सर ये भी एक पॉलिनोमियल स्ट्रक्चर नहीं बन रहा है। तो इसमें ध्यान रखने वाली चीज कौन सी है कि सर जब भी कोई ऐसे फंक्शंस होते हैं जिनके अंदर कुछ वैल्यूज डाले जाते हैं, फॉर एग्जाम्पल कौन से फंक्शंस की बात हो रही है बेटा, ध्यान से देखने का बेटा, देखो ई एक ऐसा फंक्शन होता है जिसके ऊपर आप लोग कुछ डालते हो, कोई कांस्टेंट एक ऐसा फंक्शन होता है जिसके ऊपर आप लोग डालते हो एक्सपोनेंशियल फंक्शंस। बेटा लॉगरिथम एक फंक्शन होता है जिसमें आप लोग अंदर एक वैल्यू डालते हो। बेटा ट्रिग्नोमेट्री के सारे फंक्शन ऐसे होते हैं जिसमें आप लोग ऐसे वैल्यू डालते हो, है ना। इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री के ऐसे फंक्शंस होते हैं जिसमें आप ऐसे वैल्यू डालते हो, मान लीजिए साइन इनवर्स हो गया, इसमें भी आप वैल्यू डालते हो, कॉस इनवर्स हो गया, इसमें भी आप वैल्यू डालते हो। ये कहता है कि सर अगर आपने इन खाली जगहों पर, इन खाली जगहों पर कोई भी डेरिवेटिव अगर आपने रखा तो सर हमारी डिग्री जो है वो नॉट डिफाइंड हो जाएगी, क्योंकि ये चीज जो है ये सर हमारे पॉलिनोमियल का स्ट्रक्चर नहीं बनेगा, है ना। फॉर एग्जाम्पल आप कहते हैं सर ई की पावर में मैंने d y by d x डाल दिया, तो हम लोग बोलेंगे डिग्री नॉट डिफाइंड। क्यों? क्योंकि सर ये पॉलिनोमियल स्ट्रक्चर नहीं बनने देगा। हमने टू की पावर में बेटा डबल डेरिवेटिव डाल दिया, टू की power d two y by d x को डाल दिया, Degree नॉट डिफाइंड। हम लोगों ने लॉग के अंदर बेटा थर्ड ऑर्डर डेरिवेटिव डाल दिया, d three y by d x cube डाल दिया, ये नॉट डिफाइंड। हम लोगों ने साइन के अंदर बेटा दो डेरिवेटिव डाल दिया, मान लिया d y by d x डाल दिया, minus d two y by d x square डाल दिया, तो इसमें भी Degree नॉट डिफाइंड। मुद्दा समझ में आ रहा है कि सर कुछ ऐसे फंक्शंस होते हैं जिसके अंदर हमें कुछ वैल्यू डालनी होती है, अगर ऐसे फंक्शंस में डेरिवेटिव्स डल जाते हैं, डिफरेंशियल के कॉफिशिएंट्स डल जाते हैं, तो उस सिचुएशन में हम लोग ऑर्डर तो डिफाइन कर सकते हैं, बट Degree के लिए हम लोग बोलेंगे नॉट डिफाइंड। क्या बोलेंगे? Degree नॉट डिफाइंड बोलेंगे। सो आई होप ये बेसिक सी बात हम लोगों को समझ में आ जाती है। इसमें हमारी Degree कितनी हो जाएगी दोस्त? इसमें Degree हमारी नॉट डिफाइंड हो जाएगी। ऑर्डर कितना होगा दोस्त? बच्चे गलती से भी ऑर्डर को नॉट डिफाइंड मत लिख देना। इसमें हमारे पास हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव कौन है? Sir d two y by d x square है। <coughs> तो यहां से मैं ऑर्डर कितना बोलूंगा? ऑर्डर हमारे पास सर टू है। यहां देखिए सर हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव हमारे पास ये है, तो यहां से मुझे समझ में आता है कि सर ऑर्डर कितना है। ऑर्डर हमारे पास थ्री है, लेकिन सर इस फंक्शन में लॉग के अंदर डेरिवेटिव है और ई की पावर में डेरिवेटिव है, तो वी कैन से दैट कि सर इस सिचुएशन में हमारे Degree कितना हो जाएगा? Degree will be not defined. तो ये चीज अपने दिमाग में अच्छे से दही की तरह जमा ले दोस्त, क्योंकि इसके ऊपर कई बार क्वेश्चन पूछा गया और बच्चे गलत आंसर कर देते हैं, या तो वो ऑर्डर को नॉट डिफाइंड बोल देते हैं या तो वो Degree को डिफाइन कर देते हैं। Just looking at the just looking at the highest order derivative में उसमें पावर कितनी है, जैसे कि यहां पर आप लोगों को पावर वन दिख रही है तो बच्चा यहां पर Degree वन लिख देता है, जबकि आंसर क्या है? नॉट डिफाइंड है, बिकॉज ये पॉलिनोमियल स्ट्रक्चर नहीं बना रहा है। ये हमारे पास इसका एक्सप्लेनेशन होता है। तो बस अपना कॉन्सेप्ट हो जाता है पूरा, धड़ाधड़ लगाते हैं सवाल और फिर बोलते हैं तारा रा रा। चलिए यहां देखिए बेटा, इस बार हमारा डिपेंडेंट वेरिएबल कौन है? एक्स है, इंडिपेंडेंट वेरिएबल टी है। तो यहां पर देखिए बेटा थर्ड ऑर्डर डेरिवेटिव अपने को मिल रहा है। यस सर, ये थर्ड ऑर्डर डेरिवेटिव है और यही हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव है। तो आप कहेंगे सर यहां से देखकर अपने को सपने आते हैं कि ऑर्डर तो सर थ्री हो गया। अब इसकी पावर अगर मैं देखना चाहूं तो इसकी पावर वन है, तो Degree कितना हो जाएगा दोस्त? Degree हो जाएगा हमारे पास वन हो जाएगा। कहीं पर कोई परेशानी नहीं है, कहीं पर भी ऐसी चीज नहीं है जिसके अंदर या फिर जिसके पावर में डेरिवेटिव डाली गई है, तो Degree नॉट डिफाइंड होने का कोई चांस नहीं बनता है। खत्म, खत्म भाई खत्म। ये सवाल ऐसे देखते ही खत्म हो गया है। चलते हैं फिर अगले सवाल पर।
नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है find the order and the degree of the differential equation this. तो देखो बेटा यहाँ पर रूट दिख रहे हैं और पावर वन बाई थ्री जैसी चीजें दिख रही हैं। तो सबसे पहले मैं ये कहूँगा कि आप इसे थोड़ा आराम से लिखें कि ये, आ, d y by d x, बेटा मैं इसको थोड़ा सिंप्लिसिटी के फॉर्म में लिखना चाहूँ तो आप कहेंगे सर ये वाई डैश हो जाएगा और वाई डैश की पावर टू दे रखा है और इसकी होल पावर बेटा वन बाई टू दे रखा है क्योंकि ये रूट है। सिमिलरली यहाँ पर क्या दे रखा है बेटा, के मल्टीप्लाई वाई डबल डैश दे रखा है और इसकी पावर बेटा वन बाई थ्री दे रखा है। तो मैंने आपको कहा था कि बेटा हर जगह से पावर हटाना है, तो आप क्या करें बच्चे, इस वाली पावर को थ्री टाइम्स कर दीजिए और इस वाली पावर को बेटा थ्री टाइम्स कर दीजिए, तो इससे हमारी इक्वेशन में चेंज क्या आ जाएगा। आप कहेंगे सर ये वन प्लस वाई डैश का होल स्क्वायर की होल पावर हो जाएगा बेटा थ्री अपॉन में टू, और यहाँ पर के इंटू वाई डबल डैश की होल पावर कितना हो जाएगा बेटा, वन हो जाएगा। ठीक है सर, यहाँ का तो रेडी, फ्रैक्शन पावर खत्म हो गया, यहाँ का थोड़ी ना खत्म हुआ है, तो यहाँ का करेंगे। यहाँ में हम लोग क्या कर देंगे सर, पावर इसका टू चढ़ा देंगे। थोड़ा सा इसको इधर की तरफ लिखते हैं भाई, मजा नहीं आएगा। बराबर के मल्टीप्लाई वाई डबल डैश की पावर हो जाती है वन। अब मैं कहता हूं कि सर इसकी पावर हम लोग कितना चढ़ा देंगे, टू चढ़ा देंगे, तो इसकी पावर भी हम लोगों को टू चढ़ाना होगा। तो ऐसे में ये क्या हो जाएगा सर, ऐसे में ये बन जाएगा हमारे पास वन प्लस वाई डैश का होल स्क्वायर, वाई डैश का स्क्वायर का होल पावर थ्री आ जाएगा, और इधर बेटा के इंटू वाई डबल डैश की पावर बेटा टू आ जाएगा, है ना। तो आप कहेंगे सर हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव कौन है, आप कहेंगे सर हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव ये देखो वाई डबल डैश है। सर वाई डबल डैश अगर हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव है तो ऑर्डर तो हमारा कितना हो गया सर, टू हो गया, और उसकी पावर कितनी है सर, पावर टू है, तो डिग्री कितनी हो जाएगी सर, डिग्री हमारे पास टू हो जाएगी। बोलो तारा रारा, बढ़िया, order and degree डिफाइन हो गई, कहीं पर भी कोई परेशानी ऐसी नहीं है जहां पर डिग्री नॉट डिफाइंड का केस बने। So this is the basic idea, I hope this is clear, है ना। चलते हैं अगले सवाल पे। Next question, find the order and the degree of the differential equation. Sir फिर से वैसे वैसे सही लिखा हुआ है, तो देखिए यहां पर हमारे पास टू इंटू क्या दिया हुआ है, वाई डबल डैश दिया गया है, और प्लस हमें क्या दिया गया बेटा, थ्री इंटू, बेटा इसको उधर ले जाऊं तो मेरा काम आसान हो जाएगा, तो ये माइनस के थ्री इंटू में under the root, under the root को जाने दो बेटा, अंडर द रूट को मैं पावर वन बाई टू लिख दूंगा, तो ये वन माइनस वाई डैश का whole square, three into one minus y dash का होल स्क्वायर माइनस वाई का पावर वन बाई टू दे रखा है। सर दोनों तरफ अगर मैं स्क्वायर कर दूंगा, दोनों तरफ स्क्वायर कर दूंगा तो क्या होगा बच्चे, इसका स्क्वायर करना होगा मुझे, है ना, और मुझे इसका भी स्क्वायर करना पड़ेगा। तो ऐसे में ये क्या बन जाएगा दोस्त, ऐसे में ये आपको दिखना शुरू हो जाएगा कि सर ये फोर वाई डबल डैश का हो जाएगा स्क्वायर, और ये क्या हो जाएगा सर, ये हो जाएगा nine into one minus y dash का स्क्वायर माइनस वाई की पावर वन हो जाएगा। सर कहीं पर भी फ्रैक्शनल पावर नहीं है, यू विल से दैट कि सर हमारे पास हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव ये है, और अगर ये मेरा हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव है तो ऑर्डर कितना हो गया सर, ऑर्डर हो गया हमारे पास वन, और Degree कितनी हो गई सर, इसकी पावर हमें टू मिल रही है, सो Degree बिकम्स टू। खत्म सवाल। ठीक है जी, चलिए अगला सवाल देखते हैं। Next question on your screen. ये देखिए ये सवाल ऐसे दिया हुआ है, तो सबसे पहले बेटा आप लोग इसे dy by D x के फॉर्मेट में लिखने की कोशिश करें। जैसे कि अगर मैं इस टर्म को इधर लेकर आता हूं तो ये टर्म हमारे पास बन जाएगा एक्स स्क्वायर वाई पहले आ जाएगा और माइनस के वाई बन जाएगा और इसके साथ बेटा dy आ जाएगा। जी सर, यहाँ पर ये वाली टर्म एज इट इज है, that is x y square plus x multiply d x दिया गया है, कोई प्रॉब्लम नहीं बेटा। इसको इसके नीचे ले आओ, डी एक्स को इसके नीचे ले आओ, तो यहाँ पर dy के अपॉन में कौन आ जाएगा सर, डी एक्स आ जाएगा, और यहाँ पर x y square plus x के अपॉन में कौन आ जाएगा sir, x square y minus के वाई आ जाएगा। ये बन गया sir d y by d x बराबर function of x and y हो जाता है। तो ये फर्स्ट ऑर्डर फर्स्ट Degree दिख रहा है क्या, दिख रहा है क्या फर्स्ट ऑर्डर फर्स्ट Degree? आप कहेंगे सर ये देखो ये है हमारे पास हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव, तो हमारा ऑर्डर कितना हो गया सर, ऑर्डर हो गया वन, और Degree कितना हो गया सर, इसकी मैक्सिमम पावर अपने को वन दिख रही है, तो ये हो गया वन। बढ़िया जी, डन डन डन, एकदम डन। चलते हैं अगले सवाल पे, नेक्स्ट क्वेश्चन। ये देखिए सर फिर से पावर का खेल खिलवा रहा है हमसे, तो यहां पर हमें दे रखा है कितना sir, five times of y double dash दिया गया है, इक्वल्स टू हमें क्या दिया जा रहा है, इक्वल्स टू हमें वन प्लस वाई डैश का होल स्क्वायर दिया जा रहा है और इसकी होल पावर फाइव बाई टू दिया जा रहा है। सर पावर फ्रैक्शन में नहीं होनी चाहिए, तो हम लोग क्या करेंगे सर, इसको स्क्वायर कर देंगे बोथ साइड से, बोथ साइड से स्क्वायर कर देंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा सर, ये बन जाएगा ट्वेंटी फाइव वाई डबल डैश का स्क्वायर बन जाएगा, इक्वल्स टू ये क्या बन जाएगा सर, ये वन प्लस वाई डैश का स्क्वायर की पावर फाइव बन जाएगा। सर हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव कौन है, हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव ये हमें मिलता है, तो इसका मतलब सर यहां से हमारे पास ऑर्डर कितना समझ में आ गया, ऑर्डर आ गया सर दो, और इसकी हाईएस्ट पावर Degree कितनी मिल रही है, Degree भी सर हमारे पास आ जाती है दो। बढ़िया जी, ठीक है, डन डन डन। चलते हैं अगले सवाल पे। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्त, यहां पर हम लोगों के पास इसका स्ट्रक्चर को ध्यान से लिखिए, तो आप कहेंगे सर अपने को y डबल डैश मिल रहा है plus three times of y dash का स्क्वायर मिल रहा है, वाई डैश का स्क्वायर मिल रहा है। इसको इधर लेकर आइए तो माइनस के x square log y double dash मिल रहा है, इक्वल्स टू जीरो मिल रहा है। सर हमारे पास हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव एक यहाँ मौजूद है, एक सर यहाँ मौजूद है, और इन दोनों कंडीशंस में अगर मैं देखूं तो सर हमारे पास ऑर्डर तो टू हो गया है ना। <coughs> ऑर्डर कितना हो गया दोस्त? सर यहां से देखने पर हमें समझ में आया ऑर्डर कितना हो गया, ऑर्डर हमारे पास टू हो गया। लेकिन सर लॉग के अंदर देखो डेरिवेटिव डला हुआ है, तो डिग्री क्या बोल देंगे सर? डिग्री बोल देंगे नॉट डिफाइंड। कितना बोल देंगे? नॉट डिफाइंड बोल देंगे। बस ये कैच आप लोगों को याद रखना है, ध्यान रखना है, ठीक है जी, बढ़िया। लॉग के अंदर डेरिवेटिव मौजूद है सर, ये नॉट डिफाइंड हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, यहां पर भी देखो बेटा आप लोगों को समझ में तो आ ही गया होगा। तो ये कितना दिया हुआ है सर? Y का फोर्थ ऑर्डर डेरिवेटिव दिया है। फोर्थ ऑर्डर डेरिवेटिव को ऐसे हम लोग ब्रैकेट्स में फोर लिखते हैं बेटा, ठीक है, अगर आपको छोटे में लिखना है, वरना आप ऐसे भी लिख लो, कोई परेशानी नहीं है। D four y by D x four हमें दिया जा रहा है, और प्लस यहाँ पर साइन क्या दिया जा रहा है बेटा, D three y D x का क्यूब दिया जा रहा है और इक्वल टू जीरो दिया जा रहा है। तो आप कहेंगे सर ये मेरा हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव है, बिल्कुल सर। तो यहीं से मैं आप लोगों से बोलूंगा कि सर हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव है तो ऑर्डर बिकम्स हमारे पास कितना आ जाएगा बेटा, फोर आ जाएगा। बट सर साइन के अंदर देखो ना डेरिवेटिव डाला गया है, तो इसका मतलब डिग्री कितना हो जाएगा सर, डिग्री अपने पास हो जाएगा थ्री। एंड टडा, ये था अपना basic concept order and degree का। तो ये ऑर्डर एंड डिग्री क्यों पढ़ते हैं? क्योंकि बेटा हमें जानना जरूरी है कि डिफरेंशियल इक्वेशन किस किस तरीके से बनाए जा सकते हैं, कितने तरीकों के differential equations होते हैं जिन्हें हमें सॉल्व करने के मेथड सीखने होते हैं। तो हमारा जो syllabus है वो फर्स्ट ऑर्डर फर्स्ट डिग्री की इक्वेशन है, हम उतने में ही रहते हैं, उतना ही सॉल्व करते हैं। एंड ये था अपना डिग्री एंड ऑर्डर का कॉन्सेप्ट। मेरे ख्याल से आप लोगों को मजा आया हो। छोटी सी वीडियो है, क्रिस्प वीडियो है, इसको एंजॉय करें, प्रैक्टिस करें, क्वेश्चंस लगाएं, और इसी के साथ ये सेशन हो जाता है यहाँ पर ख़त्म। तो चलिए एंजॉय करते हैं, मिलते हैं अगले सेशन के अंदर। सो, इसे बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस कीजिएगा बेटा, डीपीपी भी आप लोगों को मिल जाती है, क्लास के अंदर भी मैंने आपको बेहतरीन सवाल जितने मुझे मिल सकते थे मैंने आप लोगों के लिए लिए हैं, और प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में भी आप लोग ट्राई कर लीजिए, इससे आसान सवाल ही मिलेंगे। तो बहुत मेहनत करनी है, है ना। Differential equations मज़ेदार है, मैं आपको और मज़ेदार तरीके से इसको सिखाऊंगा और आप खूब मज़े के साथ इसको पढ़िएगा। और चलिए इसी के साथ हंसते रहिएगा, पढ़ते रहिएगा और खाते पीते रहिएगा। That was all guys, thank you very much. मिलते हैं अगले सेशन में। जय हिंद दोस्तों।